जब भी कुछ अच्छा बनाने का मन हो या अच्छा खाने का मन हो तो हम क्या करते हैं, खाना बनाने के लिए ना बहुत ज़्यादा समय छोड़ते हैं, पर उसी खाने को हम सिर्फ पाँच मिनट में बना पाए तो बहुत ही आसानी हो जाती है। सुपर टेस्टी सब्जी लेकर आई हूँ, सिर्फ पाँच मिनट में बनती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए रेसिपी देखते हैं। तो देखिए पत्ता गोभी लिए हमने ढाई सौ ग्राम। तो पत्ता गोभी को ना हम कट कर लेते हैं। बड़ी वाली अगर पत्ता गोभी है तो उसे इस तरह से हमें छोटे हिस्सों में कर लेना है और वो देखिए इस तरह से ना उसे पतला पतला कट कर लेना है। पत्ता गोभी को अक्सर बोरिंग सी सब्जी कहा जाती है, पर अगर उसका बनाने का तरीका हम थोड़ा सा चेंज कर लेना तो बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनती है। तो देखिए हमें क्या करना है, देखिए इस तरह से ना पत्ता गोभी को कट कर लेना है। पत्ता गोभी की सब्जी बनाते समय कुछ बातों का हमें ध्यान रखना है, जैसे पत्ता गोभी को ना ज़्यादा देर पहले कट कर कर नहीं रखना है या ज़्यादा देर तक पानी में भिगो कर नहीं रखना है। अगर आप धो के रखते हैं तो उसे भी आपको इस तरह से ज़्यादा देर के लिए नहीं रखना है, जिससे क्या होता है पत्ता गोभी में ना एक हल्की सी स्मेल आने लगती है। जब भी हमें सब्जी बनाना है तब तुरंत ही धो कर कट कर कर इसे सब्जी बना लेना है। तो देखिए सब्जी के लिए हमें एक मसाला बनाना है। उसके लिए चार हरी मिर्च ली है, कुछ लहसुन की कलियाँ, अदरक का टुकड़ा लिया है छोटा सा। इस मसाले को मैं कूट कर ले रही हूँ, आप चाहो तो मिक्सी में एक बार चला कर भी यूज़ कर सकते हैं। नमक ऐड कर रहे हैं आधा चम्मच, जिससे मसाला सही से पीस पाए। इस तरह से हरी मिर्च, अदरक, लहसुन का पेस्ट यूज़ कर कर सब्जी बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। और देखिए उसी के साथ हमने टमाटर लिया है, एक छोटा सा कटा हुआ हमें टमाटर लेना है। तो चलिए हम सब्जी बना लेते हैं। दो बड़े चम्मच हमने तेल ऐड किया है और उसी के साथ मैं इसमें ऐड करे हूँ राई। एक चौथाई चम्मच में राई इसमें ऐड करे हूँ। राई का स्वाद बहुत अच्छा जाता है पत्ता गोभी की सब्जी में। एक चौथाई चम्मच हमने जीरा ऐड किया है और उसी के साथ मैंने इसमें करी पत्ता ऐड किया है। करी पत्ता भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो देखिए अब ये अच्छे से हो चुका है। तो इसी के साथ मैं इसमें ऐड करे हूँ जो कूटा हुआ मसाला है ना, वो हमें ऐड कर लेना है। इस समय हमें गैस की फ्लेम मीडियम पे रखना है। मीडियम फ्लेम पर हम इसे चला लेते हैं। मसालों को ज़्यादा कुक करने की ज़रूरत नहीं है। जो हरी मिर्च हमने इसमें ऐड की है उसका फ्रेशनेस बना रहे। साथ ही मैं इसमें ऐड करे हूँ चुटकी भर इतना हींग और उसी के साथ मैंने इसमें ऐड किया है आधा चम्मच इतना हल्दी पाउडर। तो इसे कर लेते हैं मिक्स। और मिक्स करने के बाद देखिए अब हमें इसमें पत्ता गोभी ऐड करना है। तो पत्ता गोभी ऐड करने से पहले गैस की फ्लेम में फुल पे रखना है और फुल फ्लेम पर पत्ता गोभी को ऐड करना है, जिससे क्या होता है डालने के बाद ही ना ये तुरंत ही ऐसी चट-चट से इसमें आवाज़ आती है और सब्जी में स्वाद बहुत अच्छा आता है, हल्का सा एक क्रंचनेस रहता है। और उसी के साथ हमने इसमें टमाटर ऐड कर दिया है और कटा हुआ हरा धनिया ऐड किया है। तो देखिए इस समय गैस की फ्लेम फुल है, फुल फ्लेम पर हमें इसे एक जैसे चलाते हुए कुक करना है। साथ ही एक चौथाई चम्मच इसमें नमक ऐड किया है। मसाले में हमने नमक ऐड किया था इसीलिए नमक थोड़ा कम ऐड कर रहे हैं।
तो एक दो से तीन मिनट के लिए हमने फुल फ्लेम पर इसे फ्राई कर लिया है। तो अब हमें गैस की फ्लेम कर लेना है मीडियम और मीडियम फ्लेम पर हमें सब्जी को कुक कर लेना है। इस सब्जी में ऊपर से पानी का यूज़ नहीं किया जाता है। तो देखिए अब हमें मीडियम फ्लेम पर इसे कुक करना है, जिससे जो सब्जी का जो पानी निकले ना उसी में ये सब्जी कुक हो। पाँच मिनट के लिए लीड लगाकर इसे हमने हाफ कुक कर लिया है और उसी के साथ हम इसमें सूखे मसाले ऐड करते हैं। लाल मिर्च पाउडर एक चौथाई चम्मच, कसूरी मेथी पाउडर एक चौथाई चम्मच और गरम मसाला पाउडर हमने एक चौथाई चम्मच ऐड किया है। इस सब्जी में कसूरी मेथी का टेस्ट बहुत अच्छा जाता है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगी। इस समय हमने गैस का फ्लेम मीडियम ही रखा है, मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे कुक करना है। तो देखिए अब मसालों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो अब हमें इसे पूरी तरह से कुक कर लेना है। तो सब्जी को अच्छे से चलाते हुए हमें मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस सब्जी में आप चाहो तो ग्रीन पीस का यूज़ कर सकते हो, या अगर आपके पास में हरे मटर है तो आप उसे एक बार बॉईल कर कर इसमें ऐड कर सकते हैं, उससे भी ये सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छी हो जाती है। और मटर नहीं है तो बिना मटर की भी सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। इस सब्जी को आप फ्रैंकी में, जैसे रोटी में मेयोनीज़ लगाकर ऊपर से इस सब्जी को रखकर बच्चों को फ्रैंकी भी बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आप चाहो तो बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, बच्चों को भी बहुत पसंद आएंगी। सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। रेसिपी अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपको मेरे चैनल में बहुत सारी आसान और टेस्टी सब्जी की रेसिपी मिलेंगी, तो रेड बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और साथ ही बेल आइकन दबा दीजिएगा, जिससे आपको मेरे नोटिफिकेशन मिलेंगी सबसे पहले। इसी तरह से हम मिलेंगे और भी नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching my video.